आज हम लोग देखते हैं कुछ Entrance Exam के बारे में जो अदर स्टेट में होता है या फिर जो इंडिया लेवल पे होता है, उसके बारे में आज हम लोग बात करने वाले हैं। आइए एक एक करके देखते हैं। ये है jee mains का। jee mains जो इंडिया लेवल पे Entrance Exam होता है और ये engineering के लिए होता है। इसके बाद advance का एग्ज़ाम होता है और jee mains अब एक साल में चार बार Entrance Exam लेने लगा है। इसी तरह से ये neet के लिए Entrance Exam है जो केवल एक ही बार होता है। ये M B B S, B A M S, B H M S, B D S के लिए होता है। इसके बाद आता है gate. Gate entrance exam उन लोगों के लिए है जो बी टेक क्वालिफाई करके एम टेक के लिए एडमिशन लेते हैं, ये उनके लिए है। इसके बाद आता है clat. clat जो ला लॉ के लिए माना जाता है। इसमें आप B A L L B, L L B जैसे कोर्स कर सकते हैं। इस Entrance Exam के थ्रू ऑफ इंडिया के किसी भी कॉलेज में एडमिशन ले सकते हैं। अब आता है cat. cat जो MBA मास्टर डिग्री के लिए होता है। cat का Entrance Exam दे के आप इंडिया के किसी भी MBA कॉलेज में एडमिशन ले सकते हैं, जो भी अच्छे अच्छे कॉलेज है उनके लिए। इसी तरह सी यू ई टी होता है। सी यू ई टी पिछली बार से होने लगा है। इसमें बहुत सारे कोर्स है जैसे बी फार्मा है, बी टेक है और llb है और भी बहुत सारे अदर कोर्स है इसमें। और ये सेंट्रल यूनिवर्सिटी की, सेंट्रल यूनिवर्सिटी के लिए है। इसमें बहुत सारी सेंट्रल यूनिवर्सिटी पार्टिसिपेट करती है। अब आता है ये वेस्ट बंगाल के लिए engineering का Entrance Exam है और ये महाराष्ट्र के लिए है engineering का Entrance Exam और ये reap राजस्थान, ये भी engineering के लिए होता है। और ये बिट्स पिलानी, ये खुद का अपना Entrance Exam करवाता है बिरला इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी। इसका कई ब्रांच है जैसे गोवा, हैदराबाद एंड पिलानी। और इसी तरह से है वेल्लोर इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी, इसका भी कई कैंपस है जो खुद का Entrance Exam करवाता है और jee mains के बेस पे भी एडमिशन लेता है। अब इसी तरह है एस आर एम ग्रुप, ये भी अपना खुद का Entrance Exam करवाता है और jee mains के बेस पे भी लेता है। Kalinga institute of industrial technology, ये भी खुद का Entrance Exam करवाता है और jee mains के बेस पे भी लेता है।
ये है HSTES, ये हरियाणा स्टेट के लिए Entrance Exam होता है। इसमें बी फार्मा, बी टेक आप कर सकते हैं।